खेर आज हम बात करने जा रहे हैं दा ग्रेट खली सर के बारे में अब पिछले कुस दिनों से यार इनका कमेंट बॉक्स ऐसा ऐसा बवासीर मचा चुका है ना कि हरी यूटूबर का फर्द बन चुका है एक इनके पर वीडियो बनाने का क्योंकि यार लाइक और सब्सक्राइ बेन के लिए तो दिल पे ना सिय और वीडियो को मजाक संब्स पर लएं और मृप कर दें पिछले कुछ दिनों सेार इतने जयादा से यार इतने ज्यादा हैं के इंस्ट्राग्राम अकाउंट पर कमेंट आ रहे हैं उच पटंग या कि तुम उसको देखो गे ना तो हस्ते हस्ते तुम्हारा कलेजा बाहर आ जाएगा नई सला पादमार के सोफा भी फड़ जाता है और अगर पादमार के सोफा भी फड़ भी जाता है ना तो खली सर अगर हमाले पे चलगे पादेंगे तो आदि दुनिया खतम हो जाएगी लेकिन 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 सोचो अगर यह सच में हुआ यानि कि खली सारकार है पांद के सोफा फांदे तो कैसा लगेगा नहीं पता न और मैं दिखाता हूँ सार चलती गाले से कूत के रोट तोर दो कभी तुमल्ग बोलते हो कि सर पाद मारके सोफा पारदो कभी बोलते हो सर गाड़ी से कूत के रोट तोड़ दो नहीं यार वो खली सर हैं खली सर WWE की चैंपियन है वो कोई अलादीन का चिराग नहीं है कि तुम इनको डेयर देते रहोगे और वो करते रहेंगे और अगर सच बतारे अगर तुम लोग में से किसी के भी घर वो पहुच गए ना तो सच बतारे तुम्हारा पुरा खांदान बहां द कि अधियों देड़ ना कि तुम्हारी फरमायस पूरी हो और ना हो सन ब्लॉक हो या ना हो लिकिन अगर तुम्हारे गल्ती से भी खली सर अग जयें खांद और बोल लाओं कि मजाक हद में करो यार अटिस्रण एखली सार साथ तोल पिंडिया को आकशीजन से दी दो नहीं अगर औ औक सीजिटन घली सरदेने लगे आ अगी जरूति नहीं है वैसमि मारके दरती का एक्ति गुमा दू ताकि आपकी फोटो को हम ठीक से देख पाएं अच्छा एक हाथ तक तुम सोचो सोचो कि अगर धर्टी का एक्सेस घूम गया तो तुम फोटो देखने लाइक बचोगी भी कि नहीं यार खेर बस यार ये सब को बंद करो अब ज्यादा अच्छा नहीं लगता यार तुम लोगों मैं एक चीज बताना चाहूँगा अगर तुम इस वीडियो में कमेंट करते हो ठीक है जो तुम जो कमेंट करोगे यानि कि जो तुम डेर दोगे वो मैं अगली वीडियो में करके दिखाऊंगा तुमें तो यार देर देना मत भूलना और आने वाली हो सकता है दो चार वीडियो इसी तरह बने तो यार मैनेज कर लेना ठीक है बाकी लाइक करो चनल पर नए हो चनल को सब्सक्राइब करो मैं भी चला आप खली सर के कमेंट बॉक्स पर कमेंट करने बाई सर पाद मार के एक मिलियन सब्सक्राइबर करा दो प्लीज